नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। वीडियो में बात करेंगे anupam FINSERV की। जैसा कि आप देख सकते हैं, दो रुपये इक्यावन पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और पिछले कुछ काफ़ी दिनों में अच्छी खासी यहाँ पे आपको स्टॉक के अंदर तेज़ी देखने को मिली है। तो वीडियो में जानेंगे क्या है लेटेस्ट अपडेट और आने वाले टाइम में क्या टारगेट हम अचीव कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी छोटा है, आप अंत तक ज़रूर देखें। तो ये हम सबसे पहले देखें, फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से registered है। मार्केट कैप 28 करोड़ का है। कंपनी का जो प्राइस है अभी स्टॉक 2.47 हाई है वो टू फोर पॉइंट फोर वन फोर है, यानी कि अभी स्टॉक में ज़बरदस्त गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। स्टॉक का पी ई ट्वेंटी वन है, बुक वैल्यू 1.20 है, डिविडेंड कंपनी देती नहीं, R O E ten percent, face value one rupees, E P S point ग्यारह, प्रॉफिट ग्रोथ सेल्स ग्रोथ लगभग तीन परसेंट चार परसेंट के बीच में, intrinsic value one point two three. तो आप नॉर्मली देखोगे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग इतना है नहीं ये स्टॉक, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात स्टॉक को लेके वो इसके पिछले कुछ क्वार्टर्स के रिजल्ट। अगर आप देखोगे पिछले चार क्वार्टर के रिजल्ट तो शानदार यहाँ पे कंपनी ने सेल्स की है पिछले चार क्वार्टर के अंदर। अब प्रॉफिट अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट ट्वेंटी वन lakh forty five thirty five thirty one. उसके बाद ईयर टू ईयर कंपेरिजन अगर हम देखें तो साल दर साल यहाँ पे पिछले चार साल के अंदर कंपनी का प्रॉफिट है वो 2.32 से अभी 2.94 पहुँच गया है, जो कि एक अच्छा साइन है। उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट वो है 64 लाख से अभी वन करोड़ थर्टी टू लाख पहुँच गया है, तो ये भी एक अच्छी बात है स्टॉक के लिए। वहीं आप देखोगे लेटेस्ट बैलेंस शीट तो रिजर्व कंपनी के पास अभी 2.29 करोड़ है और बोरोइंग कंपनी के ऊपर तीन करोड़ नौ लाख है, यानी कि पहले बोरोइंग लगभग छः करोड़ सैंतालीस लाख थी जो अभी आधी हो गई है, तो ये काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है कंपनी के लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे आप देखोगे प्रमोटर होल्डिंग, तो प्रमोटर होल्डिंग 29.31 है और जो कंटिन्यू बढ़ रही है। अब बात करें कि प्रमोटर्स का कोई शेयर यहाँ पे प्लेज नहीं, प्लेज है या नहीं है, तो इसके लिए अगर हम विजिट करें बी एस ई इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा डाटा, कॉरपोरेट एक्शन, रिजल्ट और उसके बाद शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो प्रमोटर का कोई भी शेयर यहाँ पे प्लेज नहीं है। डिलीवरी पोजीशन की अगर हम बात करें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो अच्छी खासी यहाँ तीन लाख नौ हज़ार एक सौ अट्ठाईस क्वान्टिटी ट्रेड हुई है और दो लाख पैंतीस हज़ार दो सौ तिरासी क्वान्टिटी ट्रेड हुई है, सॉरी डिलीवर हुई है, और जो परसेंटेज है वो 76 का है डिलीवरी क्वांटिटी का। तो ओवरव्यू अगर आप इस समय स्टॉक का देखोगे, अच्छा खासा स्टॉक करेक्ट हो चुका है, कंपनी के रिजल्ट भी काफ़ी शानदार हैं, बोरोइंग कंपनी कम कर रही है, रिजर्व बढ़ा रही है, हालांकि फंडामेंटली इतना मजबूत स्टॉक नहीं है, ओवर वैल्यूड अभी हो चुका है, लेकिन ऑलरेडी करेक्ट भी काफ़ी कुछ हो चुका है स्टॉक के अंदर। तो आप इस स्टॉक को यहाँ पे बिल्कुल रडार पे रखिए, क्योंकि इजीली आपको यहाँ पे स्टॉक है जो हाई है लगभग चार रुपये पंद्रह पैसे तक का यहाँ पे हाई है, तो जैसे ही मार्केट पॉजिटिव होता है आपको अच्छा खासा मूव दिख सकता है और ये स्टॉक आपको तीन रुपये इजीली क्रॉस करता हुआ दिख सकता है। तो आप इस स्टॉक के बारे में अपने financial advisor से ज़रूर सलाह लें। Thank you, keep supporting.